हेलो एवरीवन, सभी को मेरा राम राम। आज मैंने आइसक्रीम बनाई है घर पर सिर्फ दो चीज़ों से, बाहर की बाज़ार वाली आइसक्रीम से बहुत ही अच्छी। तो चलिए देखते हैं उसे हम कैसे बनाते हैं। इसके लिए मैंने एक प्लेट ली है जिसमें थोड़ा सा पानी और आठ दस बर्फ़ के टुकड़े, फिर मैंने एक सूखा बर्तन रखा इसमें और एक कप हम इसमें whipped cream का इस्तेमाल करेंगे। इस तरीके से हमें ब्लेंडर की मदद से इसे अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। दो से तीन मिनट नंबर वन पर चलाने के बाद आप थोड़ा सा इसे बंद कर दीजिए। उसके बाद इसमें हम हाफ कप condensed milk डालेंगे। उसके बाद हम इसमें एक चम्मच vanilla essence भी डाल देंगे फ्लेवरिंग के लिए। अब हम फिर से इसे दो से तीन नंबर पर अच्छे से ब्लेंड करेंगे जब तक कि इसमें एक सॉफ्ट स्टिफ पीक ना मिल जाए। तो बस इसी तरीके से सावधानी से ब्लेंड करते रहना है। आपको दो से तीन मिनट, चार मिनट लग सकते हैं इसे। बस आपको ये करना है कि नीचे आपको बर्फ़ ज़रूर रख देनी है। इस तरीके से आपको एक स्टिफ पीक मिल जाएगी। थोड़ा सा सॉफ्ट होगी क्योंकि हमने इसमें condensed milk डाल दिया था। अब हम इसमें दो से तीन चम्मच मेल्टेड कंपाउंड chocolate डाला है मैंने, डार्क कंपाउंड chocolate, जिससे कि हमारी आइसक्रीम बहुत ही फ्लेवरफुल होने वाली है। बस इसी तरीके से हमें थोड़ी देर और एक से डेढ़ मिनट थोड़ा सा फिर से इसे ब्लेंड कर देना है। और थोड़ा सा मैंने इसमें पिस्ता भी डाला है चॉप करके, तो पिस्ता आप अपने अकॉर्डिंग बढ़ा घटा भी सकते हैं। इस तरीके से मेरे पास पहले से आइसक्रीम का डब्बा था तो मैंने इसी में जमाने का सोचा। आप किसी भी बर्तन में इसे डालकर रख दीजिए और ऊपर से थोड़ा सा पिस्ता डाल दीजिए सजाने के लिए और इसे 10 से 12 घंटे हम फ्रीज कर देंगे। रेफ्रिजरेटर में इसे अच्छे से जमने देना है और उसके बाद हम सर्व करेंगे। तो बस इस तरीके से आप मार्केट से भी अच्छी आइसक्रीम बनाकर घर पर खा सकते हैं। सिर्फ दो चीज़ें हमें बेस के लिए चाहिए और फ्लेवरिंग आप किसी भी चीज़ की कर सकते हैं। आप टूटी फ्रूटी भी डाल सकते हैं, आप कई तरह के नट्स भी डाल सकते हैं, जो भी आपको खाना हो, जो भी आपको पसंद हो। और बहुत ही इजीली ये आधे से कम घंटे में ही बनकर तैयार हो जाती है। बस इसे जमने में टाइम लगता है। आपके घर पार्टी हो या कुछ भी आपको खाने का मन हो तो आप बना सकते हैं। तब तक के लिए बाय बाय।